हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपका चैप्टर नंबर 11 અંધેરીનગરી ને ગંડુ રાજા लेकर आया हूँ। तो इसको मैं ने आपका चला दिया है, फिर भी मैं दोबारा इसको वीडियो में इसको मैं अपलोड कर रहा हूँ। तो इस कविता को खाली मैं आपको इसकी जो स्टोरी है मैं आपको बता दूंगा, आप शॉर्ट में समझ लेना उसको, ठीक है, आप इसको समझ जाओगे। तो मैं पहले एक बार इस कविता को मैं पूरा पढ़ लेता हूँ, फिर आपकी जो इसकी स्टोरी है वो मैं आपको बताता हूँ। પૂરી એક અંધરી ને ગંડુ રાજા, ટક્કે શેર ભાજી ને ટક્કે શેર ખાજા. બધી ચીજ વેચાય ત્યાં ભાવ એકે, કદી સારી બુરી ન વેચે વિવેકે. ત્યાં જઈ ચડ્યા બે ગુરુ ને ચેલા, ગયો ગામમાં માંગવા શિષ્ય પહેલા. લીધી સુખડી હટવીથી આપી આટો, ગુરુ પાસ જઈને કે ખૂબ ખાટો. ગુરુજી કહે રાત રહેવું ના અહીં, સહુ એક ભાવે આપે ચીજ ન્યારી. હશે ચોરને શાહનો ન્યાય એકે, નહીં હાથ શિક્ષા ગુનાની વિવેકે. ન એ વસ્તીમાં એક વસો વીજશે, ચાલો સંત ચેલા જવું ગામ બીજે. કહી શિષ્ય ખાવા પીવાનું શુભ આહી, તીજે ત્યાં હું તો નહીં આવીશ ક્યાંહી. ગુરુએ બહુ બોધ દીધો જ ખાસો, નહીં યોગ આહી રહ્યો રાત વાસો. ન માની કાશી વાત એ શિષ્ય જ્યારે, ગુરુજી ત્યાજીને ગયા ગામ ત્યાંજે. રહ્યા શિષ્ય તો ત્યાં દિન ઝાઝા, બહુ ખાઈ પીને થયા ખૂબ તાજા. પછી ત્યાં થયા તે હાલ કેવા, કહું છું હવે હું સુણો સડ તેવા. તસ્કર ખાતર પાડવા ગયા વિણય દ્વારે, તહાં ભીત તૂટી પડી ચોર દબાય ચાર. માત પ્રભાતે ચોરીની ગઈ નિપુતે ફરિયાદ, સૂળી ઠરાવી ઠરાવી શેઠને ડોસીની સુની દાદ. એવું ઘર કેવું ચૂર્યું ખૂન થયા તે ઠાર, રાતે ખાતર ખોદતા ચોર દબાયા ચાર. વિકિક કહે વણિક કહે કડિયા તેને એવા વાંક અપાર, ખરે ખરે ખરી એમાં નથી મારો ખોડ લગાર. કડિયાને સૂળી ઠારો વણિક વચ્ચો તે વાર, ચૂકી તે ગાયો કરનારની કડિયો કરી ઉચ્ચાર. ગાળો કરનાર કહે પાણી થયું વિશેષ, એ તો ચૂક પખાલીની મારી ચૂક લેશ. પૂરપતિ કહે પલકીને જો તું શૂળ ને જાય, આજ પછી આ ગામમાં એવા ગુના ન થાય. મુલ્લા નરસિયા મોગરે તે જોયું તે દિશ, પાણી અધિક તેથી પડ્યું રાજા છાંટી રીશ. મુલા મુલ્લાજીને મારવા કરી એવો નિધાર, સૂળી પાસે લઈ ગયા મુલ્લાને તે વાર. ફળ જાડું સૂળ તણું મૂલા પાતળે અંગ, એવી હકીકત ચારે જોઈ કહી ના ભૂપ પ્રસંગ.
ભૂપ કહે સુ હાર ઘડી આવી પૂછો કોઈ, શોધી ચડાવી શૂલે જાડા નરને જોઈ. જોતા જોતા એક જાડ્યો જોગી જાગે અંગ, બહુ દિન ખાઈને બન્યો રાતે માતે રંગ. શિષ્ય મુદબ માંગી ગયો ગુરુ પાસે પસ્તાય, ગુરુએ આબી ઉપગ્ર્યો અદ્ભુત કરી ઉપાય. જોગી શૂલ પાશ જઈ કહે ભૂપ સુન કાન, આ અવસર સૂડી ચડે વેગે મળે વિમાન. ચાલ્યો બોલો હું ચડું ને ગુરુ કહે કે હું, આપ અધિપતિ કહે ચડીએ આમો પૂરણ મળે પ્રતાપ. ગુરુએ ચેલા ગામની પહોંચાડે ગયો પાંચ, રાજા શૂળી પર રહ્યો અંગે બેઠી આંચ। यानी कि यहाँ पर आपने देखा कि मैंने कविता आपको मैंने यानी पढ़कर सुनाया। अब जो इसकी जो स्टोरी है ये मैं आपको बताता हूँ। अंधेरी राजा और गांडू राजा, अंधेरीनगरी ने गंडू राजा की स्टोरी ये है कि एक गुरु और एक चेला दोनों एक राज्य में जाते हैं, जहाँ पर टक्के से भाजी और टक्के से खाजा, यानी कि हर एक चीज़ वस्तु की कीमत एक जैसी होती है, जिससे क्या है, गुरु और चेला दोनों इस चीज़ को क्या है अपना नहीं पाते हैं। जब चेला जाता है और उसको क्या है सब एक ही चीज़ में मिलता है तो उसके मन में क्या है थोड़ी लालच आती है, लेकिन गुरु उसको चेले को समझाता है कि ऐसे राज्य में रहना बहुत ही क्या है भयपूर्वक की बात है, जहाँ पर सारी चीज़ें जो है एक साथ एक जैसा ही हमको मिलता है, इसीलिए हम ये गांव छोड़कर दूसरे गांव की ओर चलते हैं। लेकिन जो शिष्य है वो इस बात को नहीं मानता है और वहाँ पर वो रह जाता है और खा पी कर बहुत ही तगड़ा हो जाता है। एक समय की बात होती है कि चार चोर जो है चोरी करते वक्त दीवार उन पर गिर जाती है और वो दबकर मर जाते हैं। ये बात राजा तक बात पहुंचती है और उसका क्या है वो परिणय निकालते हैं। तो सबसे पहले वो दीवार जिसने बनाई है उस मिस्त्री को बुलाते हैं। वो कहता है इसमें मेरी कोई दोष नहीं है, जिसने सीमेंट और रेती में पानी ज़्यादा मिलाया है उसका उसकी गलती है, तो आप उसे पकड़िए। तो राजा फिर उसे बुलाता है। फिर वो क्या कहता है कि इसमें मेरी भी कोई गलती नहीं है, जिसने इसमें पानी डाला है उसकी इसमें गल, गलती है। तो वो जो मुल्ला जो होता है जिसकी दीवार गिरती है वो उसको क्या है लास्ट में वो फंस जाता है। वो जब सूली चढ़ने के लिए जाता है तो जो सूली चढ़ाने वाला होता है वो कहता है कि इतने पतले दुबले इंसान को यदि सूली पर चढ़ा के क्या फ़ायदा।
हमें यानी जो सूली वो एक मोटा तगड़ा इंसान मांगती है। तो वहाँ के राज्य के जो लोग हैं वो क्या करते हैं कि जाकर इस शिष्य को जो कि खा पीकर मोटा तगड़ा हो जाता है उसको उठाकर लेकर आते हैं और लाकर उसको क्या करते हैं, राजा को सौंपते हैं। शिष्य घबरा कर फिर वो अपने शिष्य की जो गुरु है उसके याद करता है। तो गुरु आने के बाद शिष्य को बचाने के लिए बहुत सी क्या है, चातुराई करता है। चातुराई में वो शिष्य के कान में जाकर कुछ कहता है। ये राजा उसको पूछते हैं कि तुमने उसके कान में जाकर क्या कहा। तब जो है ना गुरु है वो राजा से कहता है कि जो यानी इस सूली में चढ़ेगा वो क्या है, स्वर्गलोक, यानी कि भगवान के पास स्वर्गलोक में जाएगा। ये सुनते ही राजा उस शिष्य को छोड़ देता है और राजा खुद सूली पे चढ़ जाता है। ये कविता का जो जो सारांश है वो वही है कि जो राजा है वो लास्ट में सूली में चढ़ जाता है और वो भगवान को, ईश्वर को प्यारा हो जाता है। शिष्य को अपनी गलती समझ में आती है और गुरु से वो माफ़ी मांगता है और कहता है कि आज के बाद आप मुझे जो कहोगे मैं वही मानूंगा। तो इसकी जो कहानी है कुछ इस तरह से है जो कि आपको मैंने शॉर्ट में समझाया और शायद आपको समझ में आ भी गया होगा। तो फिर मैं मिलूंगा मेरे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय।